प्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारों की कैसे आप अपने IQ Z9X Android मॉइल फून में आप अपने मॉइल फून में स्क्रीन रिकॉर्डिंग कैसे कर सकते हैं वो भी साउंड के साथ आज के इस वीडियो में आपको डीटेल में जानकारी देने वाला हूं त स्क्रीन रिकॉर्डिंग के समय आपके मॉइल फोन में से जो कुछ भी साउंड की आवाज आएगी वह आपकी रिकॉर्ड हो जाएगी स्क्रीन रिकॉर्डिंग में ठीक है तो इस पर आगर आप टिक्मा के समय आप मॉइल फोन में जो भी कुछ आप बोलेंगे वह आपका रिकॉर्ड होगा ठीक है और देखिए चौथा option है known, known के आगे अगर आप टिकमाक लगा देते हैं और फिर आप screen recording चालू करते हैं तो इससे आपके phone में screen recording तो होगी लेकिन कोई भी sound record नहीं होगा ठीक है तो इन चारों में से जो भी आपको option मतलब चाहिए तो उस पे आप टिकमाक लगा लिजिए और इसके बाद start screen recording का option tap करना है तो आपका screen recording का छोटा सा page आता है देखे counting चलने लगी है तो आप यहां पर कोई भी moment करेंगे वह आपका recording में record होगा ठीक है और देखिए एक बात बताता हूँ यह recording का छोटा सा page आप करेंगे ना तो इसमें देखिए दो line का option है दो line का जो option है कर सकते हैं ठीक है और देखिए बाद में जब कभी आपको screen recording को दुबारा continue करना है उसी जगे से तो आपको करना है के screen recording का button tap करना है और यहां पर ट्राइंगल शेप का प्ले बटन है प्ले बटन पर टैप कर देना है तो आपकी recording जो है वहीं से continue हो जाएगी ठीक है यह दे से tap करना है ठीक है तो इस तरह के tap करेंगे तो आपके recording खतम हो जाएगी notification आज जाएगा आपके file सेव हो जाएगी आपके file आपको mobile phone की gallery में album बगएरा में मिल जाएगी ठीक है तो इस तरह की से आप अपने phone में screen recording कर सकते हैं वो भी sound के साथ ठीक है